कैसे पढ़ू कैसे लिखू कैसे लिखू कैसे लिखू कैसे लिखू किताब कहानी कैसे लिखू मन की बात चमा गुणा घटा सीख कर कैसे चलू जद के साथ कैसे पढ़ू कैसे लिखू कैसे लिखू पढ़ने लिखने बढ़ने की मन में जागी है अब आस पढ़ने लिखने बढ़ने की मन में जागी है अब आस पंख मिलेंगे सपनों को अब मन में है विश्वास साथियों नमसकार मेरा नाम है शारदा और मेरा नाम है घुमन्तू आपका नाम क्या है आप जो साथी हमारा कारिकरम देख रहे हैं अपना नाम जरूर बोलिए संकोच कैसा आप शायद अपना नाम लिख भी लेते हों अगर नहीं लिख पाते तो अब सीख लेंगे आप अपने साथ एक कौपी डोट बुक पैंसिल कुछ भी जरूर रखिये उस पर अपना नाम लिखिये कुछ बनाईए यहाँ देखिये लिखे हैं नाम ही नाम शायद आपका भी नाम हो इसमें आईए पढ़ते हैं कौन-कौन से नाम है नीलम सचिन असलम अनारो कमला शशी आफताप देवी सुष्मा बबिता विनोर और यह अनवरी आज हम मिलेंगे अनवरी से और उसके परिवार से और मैं आपको ले चलूँगी बाजार वहाँ हम देखेंगे फल, सबजी, अनाज, डाल की दुकाने कुछ प्रश्न पहेली भी पूछेंगे बूछेंगे पर ये प्रश्न पहेली होगी उन अक्षरों से जो हम आज सीखेंगे और सीखेंगे एक से नौ तक के अंक लिखना हम आ गए बाजार में आप यहां क्या-क्या देख रहे हैं? आपके घर के पास कौन सी दुकान है? देखें यहां इस बाजार में कितनी दुकाने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नौ अहा, इतने सारे फल कितनी तरह के? इतनी सारी सबजियां कितनी धेरिया हैं? गिन कर देखते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नौ और आप मैं चलती हूँ, फिर मिलूंगी इतने आप एक से नौ तक के अंकों को पहचानें और सीखिये कैसे लिखते हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ आईए इस चित्र को ध्यान से देखें यहां कितने लोग काम कर रहे हैं? गिने? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे यहां कितने बच्चे हैं? गिन कर देखते हैं एक, दो, यहां कितने बड़े हैं? एक, दो, तीन, चार अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे इस लिखी हुई गिनती में छे कहां लिखा है? अच्छा बताएं इस खाने में चार कहां लिखा है? और ये भी बताएं दो कहां लिखा है? यही तो है अनवरी का परिवार अब हम अनवरी के परिवार से मिलने पहुच गए हैं क्या इस चित्र में गुड़ाई का काम चल रहा है? क्या आपके इलाके में धान की खेती होती है? क्या आपका परिवार भी मिलकर कोई काम धन्दा करता है? क्या आप उस काम में अपने परिवार की मदद करते हैं? अनवरी के परिवार के सभी बड़े लोग खेती करते हैं परिवार के सभी सदस्य अपनी अपनी तरहा से काम में हाथ बटाते हैं उनके खेतों में इस समय धान की रोपाई चल रही है जब धान की फसल पक जाएगी तो सब मिलकर कटाई के काम में लगेंगे मुझे इस परिवार की गह बात बहुत पसंद है क्या बात? मिल जुलकर काम करने की मुझे पसंद है एक बात घुमन्तु चाची की क्या बात? घुमने घुमाने की चलिए देखें वे कहां है इस समय? चलिए मैं यहां हूँ फल सबजी हाट में आपके यहां हाट में कौन-कौन से फल और सबजी दिखाई देते हैं किस मौसम में होती है आम की बहार? और कब दिखते हैं मीठे-मीठे अमरूत? आम अमरूत से मुझे याद आया आज हम इन दो अक्षरों की पहचान करेंगे अ और आ पर पहले एक नजर इन फल सबजियों पर डाल ले इन में से कौन से फल सबजी ऐसे हैं जिनके नाम में पहला अक्षर है अ अनार अमरूत अदरक इन में से कौन कौन से फल सबजी ऐसे हैं जिनके नाम में पहला अक्षर है आ कैसे लिखते हैं यहां देखते हैं अ लिखना बड़ा आसान तीन अगर बना ले पहले पूँच बना कर एक से जोड़ें उपर होगी शिरो रेखा इसको हम कभी न भूलें पहले जटपट आ लिख जाएं उसके आगे लकीर खीच कर आ की शकल हम पा जाएं यह है आ अ आ लिखने का खूब हो गया अभ्यास इन शब्दों को देखिए चित्रों को देखिए एक एक करके क्या चित्र देखकर अनुमान लगा पाए नीचे क्या लिखा है अब देखते हैं इन शब्दों में अ और आ कहां कहां है आला, अल्मारी अब होंगी कुछ प्रश्न पहेली पहेली बुझना तो आप सबको अच्छा लगता है ना ये प्रश्न पहेली जो आज हमने सीखा जाना उसी के इर्दगिर्द है तो शुरू करते हैं पहेली आले में ढूंडा, कमरे में ढूंडा मिला जाकर अल्मारी में क्या आप सोच पाई किसे ढूंडा जा रहा है और वे है कहां चलिए देखते हैं ये चित्र और शब्द और अनुमान लगाते हैं आले में ढूंडा नहीं मिला कमरे में ढूंडा नहीं मिला आले में ढूंडा नहीं मिला कमरे में ढूंडा नहीं मिला अल्मारी में मिल गया अ है इसका जवाब ध्यान से देखते हैं एक पहेली और बूजते हैं वह आम में है, दाम में नहीं वह आठ में है, साथ में नहीं वह आकाश में है, बरसाथ में नहीं ध्यान से देखते हैं, अनुमान लगाते हैं अगर आपने सोचा है आ, तो बिल्कुल ठीक जबाब साथियों को बताईए ये सही जबाब कैसे हैं अब कुछ मेरे सवाल खेल-खेल में ये खेल है जटबट क्लिक-क्लिक किस शब्द में अ है? अनवरी, धान, नल किस शब्द में अ है? घर, आम, दुकान अ और आ से शुरू होने वाले कोई दो शब्द सोचिए और जटबट बताईए अचार, अदरक आटा, आलू तो हमने आज क्या सीखा? एक बार दोहरा लेते हैं हमने आज सीखा कैसे लिखते हैं? अ, आ हमने अ से शुरू होने वाले शब्दों को पहचाना अ से शुरू होने वाले शब्दों को पहचाना एक से नौ तक कैसे लिखते हैं हर अंक? समूह में कितनी चीजें है सही अंक से उनका मिलान अब हो गई हमारी आपकी पहचान अगले कारिक्रम में फिर मिलेंगे नमस्कार झाले कि अब हो बाले कि अब हो गई है झाले कि अब हो गई है